अपनी बीती रिपोर्ट में ये तो हमने आपको बताया ही कि कैसे अपनी बेटी palak tiwari के सारे पैसे पर shweta tiwari का कब्जा है। हमने आपको बताया ही कि palak को अपनी मम्मी से शॉपिंग के लिए, ओटीपी के लिए गिड़गिड़ाना पड़ता है। वहीं अब चलिए आपको बताते हैं कि palak ने अपने छोटे भाई रियांश कोहली पर क्या कहा। palak tiwari ने अपने छोटे से भाई को एविल बता दिया। जी हाँ, शैतान। palak ने कहा कि मेरा भाई रियांश एविल है, मम्मी रियांश के लिए बहुत बायस्ड है, मम्मी हमेशा रियांश को ही सपोर्ट करती है। अगर मैं कभी रियांश की शिकायत करूं तो उल्टा मम्मी मुझे ही डांटती है। मैंने अगर कभी रियांश को कुछ कह दिया तो वो मम्मी को सिर्फ एक लुक देता है और मेरी मम्मी मुझे चमाट मारती है। मम्मी को रियांश की ये सब हरकतें क्यूट लगती है। जी हाँ, palak ने कहा छोटे बेटे के लिए shweta tiwari palak को डांट देती है, मार देती है। palak ने कहा कि उनका छोटा भाई रियांश, जो कि असल में उनके सौतेले पिता अभिनव कोहली का बेटा है, वो शैतान है। वेल palak, छोटे भाई बहन ऐसे ही होते हैं। अब भाई बड़े होने का कुछ फायदा है तो कुछ नुकसान भी तो उठाने होंगे ना। जिन्होंने हमारी बीती रिपोर्ट नहीं देखी है उन्हें बता दें कि palak ने अपनी मॉम shweta tiwari को एक कूल मॉम नहीं बल्कि देसी आंटी कहा है। palak ने कहा है कि मेरी माँ भी बाकी माओ की तरह है, बीस रुपए देने में भी चिक-चिक करती है। Final cut news desk.